Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो आप लोगों ने थंबनेल तो देख ही लिया होगा और थंबनेल के ऊपर लिखे हुए जो क्वेश्चन है उसको काफी सारे बच्चों ने अपने आप से कोरिलेट भी कर लिया होगा। तो हाँ, जो पिछले साल मैं कुछ क्वेश्चंस, बच्चों की तरफ से कुछ क्वेश्चंस आए और सबसे ज्यादा क्वेश्चंस ये थे मेरे पास, तो मैं उसके ऊपर मैं सोचा एक वीडियो बना देता हूं ताकि बच्चा इसको समझ सके, क्योंकि बच्चा कई बार क्या है फोन करने में भी झिझकता है। तो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन बच्चे करते हैं मेरे पास कि सर मुझे पढ़ाई छोड़े हुए टाइम हो गया है, पाँच साल हो गया है, दस साल हो गया है, क्या मैं फार्मेसी कर पाऊंगा? ठीक है ना। फिर कुछ बच्चों के सवाल आते हैं कि सर मेरे को इंग्लिश कम समझ में आती है या इंग्लिश लिखने में दिक्कत आती है, क्या करना चाहिए मेरे को। कुछ फीमेल्स ऐसी हैं जो शादी हो गई है तो हाउसवाइफ हो गई हैं, न्यूक्लियर है तो अच्छी बात है, तो कंबाइंड फैमिली में काफी बिजी हो जाते हैं, कॉलेज भी देखना है, सारी चीजें करनी है, तो काफी लाइफ वैसी हो जाती है, क्या करें। बहुत से कॉल आई मेरे पास, सबका सोल्यूशन है बेटा, ठीक है ना। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो परिवार की कंडीशन इतनी ज्यादा खराब है, ठीक है ना, कि उनको पार्ट टाइम जॉब करना पड़ता है। कॉलेज जाएंगे, कॉलेज के बाद आएंगे, जॉब करते हैं या जो भी है, तो उनके पास पढ़ाई का टाइम कुछ कम बचता है, ठीक है। कुछ बच्चों का सवाल आया सर टाइम है पर पढ़ाई का सही तरीका नहीं पता, ये भी काफी ज्यादा सवाल था मेरे पास लास्ट ईयर। और सबसे पहला सवाल तो यही आता है, बच्चे एडमिशन लेने से पहले कॉल कर देते हैं, सर d pharma टफ तो नहीं है। तो शुरुआत में इसे छठे वाले नंबर से करूंगा, ठीक है ना, जब इसको मैं डिस्कस करूंगा तो इसे छठे नंबर से स्टार्ट करेंगे। और जो सबसे जरूरी चीज, सभी सवालों का जवाब एक ही है, क्या? Don't fear, Mind Nurture is here. मैं यहां पर हूं, आप लोगों को पूरा बताऊंगा कि कैसे क्या करना है। लगभग आपके जितने भी सवाल होंगे इससे मिलते जुलते होंगे, ठीक है। तो इसको प्रॉपर वीडियो को देखें और समझने की कोशिश करें। स्टार्ट करते हैं हम इसको, बारी बारी से सवाल लेते हैं, ठीक है। सवालों को मैंने यहां पर एक साथ कर लिया है जिससे कि समझना आसान रहेगा। तो देखो, पहला सवाल आता है कि मेरे को पढ़ाई छोड़े हुए काफी टाइम हो गया। तो बेटा देखो, इसका आंसर ये है कि अगर आपने पढ़ाई जिस समय करी थी, टेंथ ट्वेल्थ पीएससी वगैरह अगर कर लिया है या नहीं किया कोई बात नहीं, हम टेंथ ट्वेल्थ लेके चलते हैं, ठीक है। अगर आपने टेंथ और ट्वेल्थ को पढ़कर पढ़ा है, पढ़कर पढ़ा है मतलब पढ़ करके पास किया है, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है कि कितना साल हो गया है, ठीक है ना। अगर आपने पढ़ करके नहीं पढ़ा है तो डरना नहीं है, थोड़ी मेहनत ज्यादा लगेगी। और किस तरीके से कवर करेंगे वो मैं बताऊंगा। ऊपर के तीन चार सवालों का एक ही जवाब है।
दूसरा क्या है, मुझको इंग्लिश कम समझ में आती है, तो यहाँ पर देखो क्या करना है। जिन बच्चों को इंग्लिश कम समझ में आती है, इन बच्चों को ध्यान देना, इंग्लिश कम समझ में तो नहीं कहेंगे, बल्कि ये कहेंगे कि इंग्लिश में लिखने में दिक्कत है। तो बेटा यहाँ पर जो आप अपने आंसर्स है ना, उसको बहुत बेसिक टर्म में, बेसिक लैंग्वेज में तोड़ें। जैसे कि मान लो हम लिखना चाहते हैं कि सेल जो है हमारे सेल के ऊपर आप डेफिनेशन देना चाह रहे हैं, एक उदाहरण के तौर पर बात बता रहा हूं मैं, आप सेल के ऊपर एक डेफिनेशन लेना चाह रहे हैं, आपके दिमाग में आ रहा है कि सेल हमारे शरीर का सबसे छोटा पार्ट होता है, तो इसको आप इंग्लिश में सोचेंगे थोड़ा सा कि क्या लिखेंगे इंग्लिश में, the cell is the smallest, cell is the smallest. इतनी इंग्लिश आती है बेटा, मेरे को पता है। Cell is the smallest part, part बोल लो जब कोई प्रॉपर लैंग्वेज वर्ड नहीं आता है, पार्ट बोल लो या बॉडी का पार्ट कहेंगे, स्मॉलेस्ट पार्ट ऑफ बॉडी, ठीक है, जो कि सारे फंक्शन परफॉर्म करता है। सेल के अंदर क्या हो रहा है, रेस्पिरेशन भी हो रहा है, एक्सक्रीशन भी हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, ठीक है ना। या पार्ट ऑफ द बॉडी जहां पर केमिकल रिएक्शंस होती हैं सारी की सारी, बॉडी वेयर जहां पर ऑल रिएक्शंस अकर होती हैं। तो बेटा बहुत क्या ये सॉरी, तो मैं समझा क्या रहा हूं कि आप इसको बहुत बेसिक लैंग्वेज में तोड़ो, मतलब बहुत सिंपल हिंदी में। जिन बच्चों का इंग्लिश का थोड़ा प्रॉब्लम रहेगा और वो इंग्लिश में करना चाहते हैं, पहले तो वो अपने कॉलेज में पता कर लें क्या हिंदी में एग्जाम दे सकते हैं। एक दो स्टेट को छोड़ के सब जगह हिंदी की फैसिलिटी अवेलेबल है, तो वो लोग कंफर्म कर लें अपने कॉलेज से कि हिंदी में पेपर हो जाएंगे हमारे, नहीं हो जाएंगे। हिंदी में हो जाते तो बेस्ट है, आप लोग फ्री हो जाते हो। और अगर वो लोग कह रहे हैं कि इंग्लिश में ही पेपर देना है, उस कंडीशन में आप लोग इस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे कम से कम 15 से 20 दिन रोज 2 से 3 क्वेश्चंस को आप याद करके हिंदी में याद करेंगे और बेसिक बेसिक लैंग्वेज में इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। टाइम लगेगा बेटा, ये 2-3 क्वेश्चन करने में हो सकता है आपको 2 घंटे तक का टाइम लग जाए, बट करना पड़ेगा, तब जाकर के आप लिखने में सक्षम हो पाएंगे। अभी कर लोगे, यानी कि अभी का मतलब क्या है, आप हो सकता है वीडियो किस समय देख रहे हो मुझे नहीं पता, लेकिन अगर आप इस समय शुरुआत है आपकी, एग्जाम का शुरुआत है, इवन आधा भी टाइम हो गया है, तो भी अगर 20-25 दिन इसको कर लेते हैं लिखने की प्रैक्टिस, तो आपकी समस्या दूर हो जाएगी, ठीक है ना। ठीक है, इस वाले सवाल में वापस आएंगे कि पढ़ाई छोड़े हुए काफी टाइम हो गया, तो मैंने बता दिया डरने की जरूरत नहीं है। फिर बच्चों का सवाल है, सर मैं हाउसवाइफ हूं, कैसे करूं? तो यहां पर जो सवाल आता है, जो बच्चे कह रहे हैं सर मैं हाउस, हाउसवाइफ हूं, या बच्चा कह रहा है सर मैं पार्ट टाइम जॉब करता हूं, ठीक है ना, इनके पास समस्या किसकी है? समय की समस्या है।
तो उसी हिसाब से आंसर दूं मैं। समय की समस्या है, कॉलेज या कॉलेज के बाद फिर टाइम नहीं बचता है, तो बेटा देखो पहली चीज समय की समय की समस्या है और दो साल का आपका कोर्स है, तो कम से कम दो साल के लिए यही समय है हमारे पास। आपको पर डे, और यह बात सभी के लिए लागू होती है, टू आवर्स, दो घंटे का समय निकालना है। कितने घंटे का समय निकालना है? दो घंटे का समय, ठीक है। अब उस दो घंटे में आप पढ़ेंगे कैसे, मैं बता रहा हूं बेटा, करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप कम से कम, क्योंकि मैं बता रहा हूं, अगर आप दो घंटे पर डे पढ़ लेते हैं, तीन चार, चार से पांच महीने पढ़ लेते हैं, शुरुआत से पढ़ लेते तो बहुत अच्छी बात है। आपने अभी एडमिशन ले रखा है और शुरुआत कर रहे हैं, तो रोज दो घंटा अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, गारंटी मेरी आप पास हो जाएंगे, डरने की जरूरत नहीं है। दो घंटे का टाइम निकालो किसी भी समय, सुबह, दोपहर, शाम का किसी भी समय। अब उस दो घंटे में आप पढ़ेंगे कैसे, वो मैं आपको बताऊंगा अभी। तो आपके लिए पहले क्या निकालना है, समय। आपकी समस्या समय की है, तो आपको क्या निकालना है, समय निकालना है। दो घंटे आप कोई भी एक टाइम सेट कर लें, ठीक है, सुबह, दोपहर, शाम। और दिक्कत हो रही है तो बेटा दो घंटा आपको चाहे अपनी नींद कम करके करना पड़े, करना पड़ेगा। दो साल की बात है, उसके बाद तो फिर आप फ्री हो जाओगे, लाइसेंस मिल जाएगा। फिर आते हैं, टाइम है पर पढ़ाई का सही तरीका नहीं पता। अब ये तरीका मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं, ठीक है ना। क्या कह रहा है, टाइम है पर पढ़ाई का सही तरीका नहीं पता। और जैसे मैंने बता दिया स्टार्टिंग में ही, इसका सवाल क्या है, क्या बी फार्मा टफ है? तो बेटा बी फार्मा बिल्कुल भी टफ नहीं है, <coughs> बिल्कुल ये है ही नहीं टफ, तो बिल्कुल नहीं कहूंगा मैं टफ है, ठीक है ना। अगर आप दो घंटे भी रोज पढ़ाई कर रहे हैं तो ये बिल्कुल भी टफ नहीं है। इवन आप लास्ट के भी दो तीन महीने अगर बच जाते हैं कई बार, और तब आप थोड़ा सा पांच छह घंटे की रोज की पढ़ाई कर लेंगे तो भी आप निकाल ले जाएंगे, लेकिन पढ़ना पड़ेगा। आप सोचो बच्चों के अंदर क्या आती है बात, मैं बताऊं एक सवाल और यहां पे मैं ऐड करना चाहता था, मैंने ऐड नहीं किया। बच्चा डिमांड ये करना चाह रहा था कि सर जो एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा है सर आप वही बता दें। पॉसिबल नहीं है बेटा, पढ़ना तो पड़ेगा, क्योंकि होता क्या है, एक चैप्टर से पांच छह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, और होता क्या है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस स्टेट में पूछ लिया है, एक इस स्टेट में पूछ लिया है, कोई तीसरा दूसरे स्टेट में पूछ लिया है, तो वो चैप्टर इंपॉर्टेंट है। और उन इंपॉर्टेंट चैप्टर की जो लिस्ट है मैं डिस्कस कर चुका हूं, यूट्यूब पे बता चुका हूं, उसका भी लिंक मैं यहां पे दे दूंगा, ठीक है ना। अब पढ़ने का सही तरीका, सही तरीका ये एक बड़ी खास चीज है। ओके, अब आप पढ़ाई को दो तरीके से कर सकते हैं। पढ़ने का सही तरीके की बात करूं मैं, ठीक है, तो आपके पास पढ़ने के, ठीक है ना, मेरी हिंदी थोड़ी सी वीक है, पढ़ाई के दो तरीके, two methods, two methods of study. आप कैसे पढ़ेंगे, इंग्लिश में भी लिख देता हूं।
Two methods of study. तो यहां पे जो दो तरीके हैं, ऑब्वियसली बात है, एक तो आप अपना कॉलेज से जो बच्चे पढ़ रहे हो तो अलग बात है, जब आप मुझसे पूछ रहे हैं तो मैं उसको अपने हिसाब से इसका सोल्यूशन दे रहा हूं। इसके आपको पढ़ने के दो तरीके हैं। दो तरीके क्यों हैं? एक तरीका आपको क्या है, यूट्यूब है, ठीक है, एक तरीका आपका क्या है, यूट्यूब है। यूट्यूब पर भी पढ़ाई कैसे करेंगे, और एक तरीका क्या है, Mind Nurture ऐप, जो कि हमारा ऐप है, ठीक है ना। दोनों की बात करूंगा मैं, लेकिन दोनों की शुरुआत सेम होगी। शुरुआत कैसे सेम होगी इन दोनों केस में? देखो, जिन बच्चों को यह लगता है कि हमको केवल क्या मिल जाए, वीडियो मिल जाए, यानी कि लेक्चर मिल जाए और नोट्स मिल जाए, वीडियो मिल जाए और नोट्स मिल जाए, क्या मिल जाए? जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि हमको क्या मिल जाए, वीडियो और नोट्स, यानी कि लेक्चर, लेक्चर के वीडियो मिल जाए, नोट्स मिल जाए, ये दोनों चीजें आपको यूट्यूब पे अवेलेबल, अवेलेबल हैं। अभी दिखाऊंगा कैसे देखेंगे आप इसे। ये दोनों चीजें यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, ठीक है। तरीका पूरा समझ लेना, यहाँ वीडियो में छोड़ देना बीच में आप लोग, तरीका भी हुआ नहीं, अभी बस बता रहा हूं। जो बच्चे केवल लेक्चर चाहते हैं और नोट्स चाहते हैं और सोच रहे हैं कि या ये जानते हैं कि इतना पढ़ने से या इतने से हम लोग कर ले जाएंगे, तो आपके लिए यूट्यूब चैनल ही काफी है। Mind Nurture का चैनल आप देखिए, उसको देखने का भी तरीका है, वो बताऊंगा मैं अभी। जिन बच्चों को लगता है कि नहीं भाई हम तो लाइव क्लास भी लेंगे, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करेंगे, हम एमसीक्यू भी लगाएंगे, ठीक है ना, बात समझ रहे हैं, हम लोग लाइव में क्लास में टेस्ट भी देंगे और रिकॉर्डेड और नोट्स ये तो रहेंगे रहेंगे, तमाम चीजें जो बच्चा करना चाहता है इसके अलावा वो आकर के हमारे Mind Nurture ऐप से जुड़ जाए, ठीक है। क्योंकि जैसे मैंने बताया कि बच्चों की कंडीशंस बहुत ज्यादा मैंने देखी है वीक होती है, इसीलिए मैंने इस ऐप को केवल और केवल क्या है ग्यारह सौ रुपए में पूरे साल के लिए रखा है, मिनिमम प्राइस। पर मंथ का आपका सौ रुपए भी नहीं आता है। अब बात आते हैं कि पढ़ना कैसे है। शुरुआत जैसे मैंने कहा बेटा, दोनों की जो शुरुआत रहेगी, ठीक है, इन दोनों की जब आप शुरुआत करते हैं तो शुरुआत के लिए बेटा बहुत जरूरी है आप अपने पास क्या रखें, सिलेबस। बच्चे सिलेबस, अच्छा सिलेबस भी कौन सा, जो पीसीआई के द्वारा दिया हुआ है। अब ये कहां मिलेगा, ये आपको या तो पीसीआई की वेबसाइट पे मिल जाएगा या D pharm न्यू सिलेबस का ऊपर जो मैंने वीडियो बनाया है ना उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस वीडियो में जाकर के उसके लिंक में वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो, मैंने दिया हुआ है। जो पीसीआई वाला सिलेबस है, बच्चा क्या है, जो सिलेबस बुक का है ना, बच्चा बुक के सिलेबस को फॉलो कर रहा है, बुक में चीजें थोड़ी सी सिलेबस तो वही है लेकिन थोड़ा सा तोड़ मोड़ दिया है। हमको चलना है बिल्कुल पीसीआई के हिसाब से, और जो मेरे भी लेक्चर बने हुए हैं वो बिल्कुल पीसीआई के हिसाब से बने हुए हैं। आपको एक बार सिलेबस देखना है, ठीक है। जो बच्चा फर्स्ट ईयर में है वो फर्स्ट ईयर वाला देखेगा, जो सेकंड ईयर में सेकंड ईयर वाला देखेगा। सिलेबस देख करके हमको समझना है कि कितने सब्जेक्ट्स हैं, कौन कौन से टॉपिक हैं। जब एक बार ये आप सबसे पहला काम आपको क्या देखना है, सिलेबस देख लिया, सब्जेक्ट देख लिए, ठीक है, कितने सब्जेक्ट हैं। उसके बाद हम लोग को क्या है, अंदर टॉपिक भी देख लिए, एक बार हमने टॉपिक देख लिए, चैप्टर समझे एक बारी। यानी कि बेटा ये आपको थोड़ा सा करना है, जब थोड़ा सा सिलेबस एक बार वाकिफ हो जाएंगे ना, अच्छा ये ये सिलेबस है, उसको अंदर थोड़ा एक बार रीड भी करके देखना, कुछ चीजें लगेगा कि हाँ ये चीजें मेरी पढ़, पढ़ने वाली हैं। अब जब सिलेबस आपने रख लिया है तो अब क्या करना है, सिलेबस आपने देख लिया है, उसके बाद कुछ नहीं करना, चैप्टर वन, ठीक है ना, चैप्टर वन। जो बच्चे किसको फॉलो कर रहे हैं, यूट्यूब को फॉलो कर रहे हैं, मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हैं, वो हर सब्जेक्ट का बारी बारी से चैप्टर वन कवर करेंगे। कैसे कवर करेंगे? कुछ बच्चे कहते हैं सर आ, वीडियो मिलने में दिक्कत आती है, तो मैं उन लोगों को बता दूं, ये देखो आपके पास दो तरीके हैं। आप कहां जाएंगे, यहां पे जाएंगे और क्या टाइप करेंगे, Mind Nurture. गूगल पे चले जाएं या सीधा सीधा कहां चले जाएं, यूट्यूब पे चले जाएं। यूट्यूब पे जाने के बाद क्या टाइप करें, Mind Nurture. जैसे आप Mind Nurture टाइप करेंगे तो ये मेरा खुल के सामने आ जाएगा। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो देखो यहां पर बेटा आपको ना क्या मिलेगी, प्लेलिस्ट मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी, प्लेलिस्ट। प्लेलिस्ट में जब आप जाएंगे, कहां जाएंगे, प्लेलिस्ट में, तो जो फर्स्ट ईयर वाले हैं वो देखेंगे कि मैंने यहां पर ना सीक्वेंस में फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री उसका एक फोल्डर बना दिया है, उसके अंदर फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री उनका सिलेबस में है, ठीक है। फार्माकोग्नोसी के सारे लेक्चर सीक्वेंस में दे दिए वन टू आखिर तक, ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, ठीक है, फार्मास्यूटिक्स के लेक्चर्स हैं, उसके बाद सोशल फार्मेसी के लेक्चर्स हैं, ठीक है। ये पांच सब्जेक्ट हमारे फर्स्ट ईयर खत्म हो जाते हैं। जो सेकंड ईयर वाले हैं वो जब आएंगे तो इसी के नीचे आपको फार्माकोलॉजी सीक्वेंस से सारे लेक्चर लगे हुए हैं, chapter one, chapter two, chapter three, chapter four, ढूंढने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। फार्माकोथेरेप्यूटिक्स उसके लेक्चर हैं। तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के कहां जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाकर के जो सब्जेक्ट पढ़ना है, ठीक है ना, जो सब्जेक्ट पढ़ना है आपको, बायोकेमिस्ट्री पढ़नी है बायोकेमिस्ट्री वाले उसमें फोल्डर में चले जाएंगे, फार्माकोथेरेप्यूटिक्स पढ़नी है उसके फोल्डर में चले जाएंगे, ठीक है। जो सब्जेक्ट पढ़ना है उसका आप क्या निकाल लेंगे, चैप्टर निकालेंगे, ठीक है, पढ़ेंगे। और पढ़ने के साथ साथ और देखो तुम्हें एक चीज बता दूं मैं, जिन बच्चों को नहीं पता है, देखें समझे इस बात को। मान लो आपने ये निकाला, फर्स्ट ईयर है, ओके, आपने ये निकाला, निकाला मतलब इस पर क्लिक कर दिया, तो क्लिक करने के साथ ही आपका वीडियो प्ले हो जाएगा। अब देखो आप जब इसके यहां पर कहां जाएंगे, जो ये लिखा रहता है ना, इसका नाम लिखा रहता है, जब आप इस पर क्लिक करते हैं बेटा तो एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाता है, ठीक है। क्या खुल जाता है? Description box. और उसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे यहां पर क्या लिखा हुआ है, यहां पर क्या लिखा हुआ है, Link, link for lecture notes. तो सभी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में, यानी कि जब आप वीडियो देख रहे हैं और जो वीडियो का नाम होता है, ये जो वीडियो का नाम होता है, इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये बॉक्स खुल जाता है। इसी बॉक्स में लिंक फॉर लेक्चर नोट्स, और ये जो लिंक फॉर लेक्चर नोट्स पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं, इस लिंक फॉर लेक्चर नोट्स पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके पास ये पीडीएफ खुल के सामने आ जाती है। इस वाले एरो से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे और अपने पास रखेंगे और उस नोट्स को यूज करेंगे, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? तो लेक्चर देखा, उसके साथ साथ आपने नोट्स भी डाउनलोड कर लिए, दोनों चीजें मिल गई, दो चीजें आपकी कवर हो गई, ठीक है। बात समझ में आ रही है? ठीक है। अब उसके बाद बेटा आप लोगों को एक काम ये करना है, कोशिश ये करनी है कि अगर आपको लगता है कि नोट्स काफी बड़े हैं, ऑब्वियसली बात है हम थोड़ा डिटेल में लेके चलते हैं, तो आपको करना क्या है इसके अंदर, यहां से आपको शॉर्ट नोट्स आप अपने खुद के तैयार कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? शॉर्ट नोट्स अपने खुद के तैयार कर सकते हैं। बात समझ में आ गई? ये तो हो गया यूट्यूब वाले बच्चे, और शॉर्ट नोट्स अपने तैयार करते हैं, रिवाइज करते जाए। अब जो बच्चे हमारे साथ लाइव क्लास में जुड़े हुए हैं उनका भी सेम पैटर्न यही है, उनको समझाया है मैंने जो जुड़े हुए हैं। आप लोग पहले सिलेबस देखेंगे, सिलेबस देखने के बाद बारी बारी से मैं यहां पर क्या लूंगा, आप लोगों की लाइव क्लास लूंगा, ठीक है। लाइव क्लास के साथ साथ आपके पास रिकॉर्डेड लेक्चर जो कि यूट्यूब पर पड़े हुए हैं वो यहां पर मौजूद हैं। रिकॉर्डेड लेक्चर के बाद आपको यहां पे नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है ना। यानी कि लाइव क्लास के अंदर मैं पूरा कुछ आपको डिस्कस कर दूंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से लेके सारी चीजें, और यहां पे आपको नोट्स मिल जाते हैं। नोट्स के बाद यहां पर आपको मिल जाएगी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट, ठीक है, और आपको मिल जाते हैं साथ साथ में एमसीक्यू, और फिर बाद में आपको मिलेगा टेस्ट। तो इस तरीके से लाइव क्लास वाला सेक्शन में इस तरह से चलेगा। तो लाइव क्लास में ज्यादा दिक्कत आती नहीं, बच्चे जुड़े रहते हैं तो वहां पे टाइम टाइम पे गाइड करता रहता हूं, लेकिन बच्चों को ये ज्यादा दिक्कत आ जाती है जो बच्चे डायरेक्ट यूट्यूब से पढ़ते हैं। तो ध्यान रखें कि आपको जब यहां से पढ़ना है तो किस प्रकार पढ़ना है, और जब लाइव क्लास से पढ़ना है तो लाइव क्लास होगी, रिकॉर्ड लेक्चर रहेगा, नोट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एमसीक्यू, ठीक है ना। अब, अब जैसे मैंने कहा करके कि जो बच्चों की समस्याएं हैं, अब यहां पर कुछ बच्चे ऐसे हैं जो लाइव क्लास से जुड़ना चाह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि सर आपकी जिस समय क्लास है उस समय हम फ्री नहीं है। कोई बात नहीं बेटा, रिकॉर्डेड लाइव क्लास रिकॉर्ड होकर के आ जाती है। आप मान लो रात को 11 बजे फ्री होते हैं, आप 11 बजे जाकर के लेक्चर ओपन करेंगे, ठीक है, उसको देखेंगे, नोट्स देखेंगे, उसको शॉर्ट नोट्स बनाने की कोशिश करेंगे, 2 घंटे पढ़ाई करेंगे और फिर बंद कर देंगे अगर आप बहुत ज्यादा बिजी हैं तो।
ठीक है ना। पढ़ना केवल दो ही घंटे। ये उन बच्चों के लिए बता रहा हूं जो बहुत ज्यादा बिजी हैं, जिनके पास बहुत सारा टाइम है, वो लोग तो खूब पढ़ें, ठीक है ना। ये आज मैंने डाउट्स उनके लेने की कोशिश की जिन बच्चों को ये समस्याएं आ रही थी, ठीक है ना। तो टफ बिल्कुल नहीं बेटा, पढ़ाई कहां से की जाएगी, यूट्यूब चैनल Mind Nurture पता ही आपको मेरा है, यूट्यूब में मैंने बता दिया कहां से मिलेगा। और उसके बाद भी अगर कोई समस्या आती है तो my number है ना, ऑलवेज अवेलेबल। उसके बाद भी कोई समस्या आगे रह गई है तो मेरा नंबर सबको पता है, आप लोग इस पर कॉल करें और मुझसे अपना जो डाउट वगैरह है, यानी कोई प्रॉब्लम आ रही है पढ़ाई को लेकर के, तो वो मुझसे आप शेयर कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है ना। <clears throat> बात समझ में आ गई? तो मेरे ख्याल से आप लोगों के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। और अभी भी अगर आपको कुछ डाउट रह गया है इस चीज को लेकर के, समझने लेकर के, ठीक है, जैसा कि मैंने बता दिया है कि टफ बिल्कुल नहीं है, आपको दो घंटे की पढ़ाई करनी है। जिन लोगों के पास समय का बहुत ज्यादा अभाव है, जिनके पास समय बहुत ज्यादा है, वो लोग पढ़ने का तरीका यही रखेंगे और वो लोग तीन चार घंटे पढ़े, अपना कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो और जिन बच्चों के ये सवाल हैं बिल्कुल ना डरें, तरीका मैंने बता दिया है, कम से कम दो घंटे का समय निकाल लें बेटा, निकालना पड़ेगा, समय नहीं निकालोगे तो समस्या रहेगी। बात समझ में आ गई है? तो इसको फॉलो करें और बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। और उसके बाद भी अगर कोई समस्या है तो मेरा नंबर अवेलेबल है, ठीक है ना। तो लेक्चर और नोट्स कंप्लीट सिलेबस का आपको यूट्यूब पे मिलता है। उसके अलावा अगर आप live classes, multiple choice question, important questions की लिस्ट वगैरह रहेगी, ठीक है, एग्जिट एग्जाम की प्रिपरेशन है, वो सब चीजें अगर करना चाहते हैं तो वो आप हमारे साथ ऐप पर जुड़ सकते हैं। मेरे ख्याल से ये बात क्लियर हो गई होगी। तो बिल्कुल भी घबराए नहीं, d pharma बहुत आसान है, बशर्ते जो मैंने कहा है आप उसको फॉलो करें। करेंगे ना फॉलो? पक्का? कोई डाउट आए तो बेटा कॉल करना, ठीक है ना, डरना बिल्कुल नहीं है। Okay, all the best.